C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूर्वा, भाग एक।
पच्चीसवां पाठ। Jaipur से पत्र। पृष्ठ संख्या 121 से 125 तक। अब प्रस्तुत है पाठ। Jaipur से पत्र। यहाँ अमर का एक पत्र दिया गया है, जो उसने अपने पिताजी को लिखा है। पत्र के दाहिनी ओर सबसे पहले लिखा है पता, रिक्त स्थान, उसके नीचे रिक्त स्थान, Jaipur, उसके नीचे तारीख, रिक्त स्थान, उसके नीचे पत्र के बाईं ओर से पत्र प्रारंभ होता है। पूज्य पिताजी, सादर प्रणाम। परसों रात को हम सकुशल Jaipur पहुँच गए। हमारी यात्रा बहुत अच्छी रही। अध्यापकों ने हमारा बहुत ध्यान रखा। यहाँ मौसम अच्छा है। कल सुबह जलपान करके हम सब लोग Jaipur की सैर के लिए निकले। सबसे पहले हमने हवा महल देखा। हवा महल के पास ही जंतर मंतर है। इस वेधशाला का निर्माण राजा जय सिंह ने किया था। हमने घूम घूम कर जंतर मंतर देखा। इसके बाद हम रामनिवास बाग गए। यहाँ एक अच्छा कला संग्रहालय है। यह दर्शनीय है। संग्रहालय में Jaipur के राजा महाराजाओं के Kapde, अस्त्र शस्त्र और उनके चित्र रखे हुए हैं।
Jaipur से लगभग चौदह किलोमीटर की दूरी पर आमेर का किला है। यह बहुत पुराना और बड़ा किला है। आमेर में शीश महल देखने योग्य है। शीश महल के पास ही देवी का मंदिर है। मंदिर में दर्शन करने के बाद हम शहर वापस आए। रात को हमने राजस्थान के लोक नृत्य देखे। फिर राजस्थान का विशेष व्यंजन दाल बाटी चूरमा खाया। आज दोपहर बाद हम झीलों के शहर उदयपुर जाएँगे। अगला पत्र उदयपुर से लिखूँगा। माताजी को मेरा प्रणाम और लता बहन को बहुत प्यार। पत्र के दाहिनी ओर सबसे नीचे लिखा है, आपका पुत्र अमर। अभ्यास एक। अब मैं पढ़ूँगा और आप सुनिए। यात्रा। देखने योग्य। आमेर का किला। शीश महल। राजस्थान। दाल बाटी। दर्शनीय। घूम घूम कर। झीलों का शहर। राम निवास बाग। वेधशाला। चूरमा। निर्माण। मौसम। गौशाला। लोक नृत्य। नाश्ता। व्यंजन। राजा महाराजा। जंतर मंतर। संग्रहालय। अस्त्र शस्त्र। दो। अब कुछ शब्द और उनका अर्थ समझते हैं।
सादर,
आदर के साथ,
सकुशल,
ठीक तरह से, ठीक ठाक,
ध्यान रखना,
ख्याल रखना,
दर्शनीय,
देखने योग्य,
निर्माण करना,
बनाना,
वापस आना,
लौटना,
व्यंजन।
पकवान,
आइए अब कुछ शब्द और उनके विपरीत शब्द जानते हैं। पहले,
बाद में,
बहुत,
कम,
पुराना,
नया,
शहर।
गांव,
आइए अब कुछ शब्द और उनका वाक्य में प्रयोग करके देखें।
प्रणाम,
पिताजी को प्रणाम, गुरु जी को प्रणाम, माताजी को प्रणाम,
नमस्कार,
चाचा जी को नमस्कार, भैया को नमस्कार,
प्यार।
छोटे भाई बहनों को प्यार। तीन। आइए अब समान अर्थ वाले शब्दों का मिलान करते हैं। यहाँ दो स्तंभ दिए हैं। पहले स्तंभ में दिए गए शब्द हैं ध्यान रखना, संग्रहालय, दर्शनीय, व्यंजन, सकुशल। दूसरे स्तंभ में दिए गए शब्द हैं देखने योग्य, ठीक ठाक, पकवान, ख्याल रखना, म्यूजियम। उदाहरण के लिए मैंने स्तंभ एक के शब्द व्यंजन का मिलान किया है दूसरे स्तंभ के शब्द पकवान से। चार। यहाँ तीन स्तंभों में शब्द दिए गए हैं। आप प्रत्येक स्तंभ से एक-एक शब्द लेकर और उन्हें मिलाकर वाक्य बनाएँ। तो स्तंभ एक में दिए गए शब्द हैं पीटर, मोहन, बच्चे, पिताजी, नीतू, रमा, लड़की, लड़कियाँ, माताजी।
स्तंभ दो में दिए गए शब्द हैं मुंबई, चेन्नई, पुणे। स्तंभ तीन में दिए गए शब्द हैं गया है, गई है, गए हैं, गई हैं। उदाहरण के लिए, रमा चेन्नई गई है या पिताजी पुणे गए हैं। पाँच, यहाँ चार स्तंभों में शब्द दिए गए हैं। आप प्रत्येक स्तंभ से एक-एक शब्द लेकर और उन्हें मिलाकर वाक्य बनाएँ। क स्तंभ एक में दिए गए शब्द हैं मैंने, तुमने, हमने, आपने, उसने, शीला ने, मोहन ने। स्तंभ दो में दिए गए शब्द हैं चेन्नई में, हैदराबाद में, केरल में। स्तंभ तीन में दिए गए शब्द हैं अजायब घर, किला, समुद्र तट। स्तंभ चार में दिया गया शब्द है देखा। उदाहरण के लिए, मैंने केरल में समुद्र तट देखा या हमने चेन्नई में अजायब घर देखा। ख यहाँ तीन स्तंभों में शब्द दिए गए हैं। आप प्रत्येक स्तंभ से एक-एक शब्द लेकर और उन्हें मिलाकर वाक्य बनाएँ। वाक्य बनाते समय पुल्लिंग और स्त्रीलिंग का अवश्य ध्यान रखें। स्तंभ एक में दिए गए शब्द हैं आज मैं पुल्लिंग, आज मैं स्त्रीलिंग। स्तंभ दो में दिए गए शब्द हैं पेंसिल, Kitaab, कॉपी, रुमाल। स्तंभ तीन में दिए गए शब्द हैं नहीं लाया हूँ, नहीं लाई हूँ। उदाहरण के लिए, आज मैं Kitaab नहीं लाया हूँ या आज मैं कॉपी नहीं लाई हूँ।
छह। आइए अब वाक्य बदलने का अभ्यास करें। जैसे, हम रोज बाज़ार जाते हैं। मैंने इस वाक्य को बदला। हम कल बाज़ार गए। इसी प्रकार अब आप वाक्य बदलिए। एक, बच्चे रोज बाज़ार जाते हैं। दो, शीला रोज नौ बजे सोती है। तीन, सुरेश रोज सुबह पाँच बजे उठता है। चार, वह रोज टहलने जाता है। सात, अब कुछ प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न संख्या एक, यह पत्र कहाँ से आया है? प्रश्न संख्या दो, Jaipur में कौन-कौन से दर्शनीय स्थल हैं? प्रश्न संख्या तीन, महेश ने आमेर में क्या-क्या देखा? प्रश्न संख्या चार, Jaipur की वेधशाला का निर्माण किसने किया? प्रश्न संख्या पाँच, कला संग्रह में क्या-क्या रखा हुआ है? प्रश्न संख्या छह, राजस्थान का विशेष व्यंजन क्या है?
योग्यता विस्तार। विद्यार्थी अपने किसी मित्र या रिश्तेदार को बड़े दिन या दशहरे की छुट्टियों में आने का निमंत्रण देते हुए पत्र लिखें और लिफाफा तैयार करें।
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.